नमस्कार, क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री में सॉल्यूशन चैप्टर के अंतर्गत आज हम मोलरता पर आधारित आंकिक प्रश्न हल करेंगे, अर्थात NUMERICALS BASED ON MOLARITY। सवाल दिया है, concentrated nitric acid used in lab work is 68% HNO3 by mass in aqueous solution. What should be the molarity of such sample of the acid if the density of solution is 1.504 gram per milliliter? अब यहाँ पर आपको सबसे पहले ये देखना है कि 68% नाइट्रिक एसिड का मीनिंग क्या है। तो 68% नाइट्रिक एसिड का मीनिंग है कि यहाँ पे W बराबर 68 है, अर्थात 68 ग्राम जो है उसका है प्रेजेंट मास, और ये टोटल मास कितना है 100 ग्राम, क्योंकि 68% है तो हम ये कह सकते हैं कि 100% 100 ग्राम नाइट्रिक एसिड के सॉल्यूशन में 68 ग्राम नाइट्रिक एसिड प्रेजेंट है। Molar mass of HNO3 MW जो है 63 होगा, यहाँ पे हाइड्रोजन नाइट्रोजन ऑक्सीजन के एटॉमिक मास को ऐड कर देंगे तो ये 63 आ जाएगा। और डेंसिटी बराबर होती है 1.504 ग्राम पर मिलीलीटर, तो वॉल्यूम बराबर होता है मास अपान डेंसिटी, और मास यहाँ पे टोटल मास 100 ग्राम दिया, डेंसिटी दी हुई है 1.5, तो 66.48 एम एल आएगा। अब MOLARITY का फॉर्मूला हम जानते हैं कि MOLARITY बराबर W upon M W T into one thousand upon V M L. तो यहाँ पे W दिया है 68, एम डब्ल्यू दिया है 63 और 1000, और वी दिया है, वी अपनों ने निकाला है 66.48, तो इससे MOLARITY आ जाएगी 16.235। तो इस प्रकार से आप MOLARITY की कैलकुलेशन कर सकते हैं। अब इसको हिंदी माध्यम में आप देख सकते हैं कि प्रयोगशाला कार्य के लिए प्रयुक्त सांद्र नाइट्रिक अम्ल द्रव्यमान की दृष्टि से नाइट्रिक अम्ल का 68% जलीय विलयन है। इस विलयन का घनत्व 1.504 ग्राम प्रति मिलीलीटर है। तो अम्ल के इस नमूने की मोलरता ज्ञात कीजिए। और 68% नाइट्रिक अम्ल का अर्थ है 100 ग्राम नाइट्रिक अम्ल में 68 ग्राम नाइट्रिक अम्ल उपस्थित है। तो W बराबर 68 ग्राम है और एम डब्ल्यू टी यानी नाइट्रिक अम्ल का मोलर द्रव्यमान है 63 ग्राम, नाइट्रिक अम्ल के जलीय विलयन का द्रव्यमान है 100 ग्राम, और क्योंकि हमको प्रतिशत है इसका, इसका मतलब है कि जलीय विलयन का जो कुल द्रव्यमान है वो 100 ग्राम है और घनत्व दिया है 1.504। तो सबसे पहले हम आयतन निकालेंगे। आयतन बराबर होता है द्रव्यमान बटा घनत्व। द्रव्यमान हमने 100 रख दिया, घनत्व रख दिया 1.504, तो ये आता है 66.48 मिलीलीटर।
अब मोलरता एम बराबर होता है W upon M W T into one thousand upon V M L. तो मोलरता में यहाँ डब्ल्यू में हमने सिक्सटी एट रखा, एम डब्ल्यू टी में तिरसठ, एक हज़ार की जगह एक हज़ार और वी के स्थान पे जो हमारा कैलकुलेटेड वॉल्यूम है sixty six point four eight. इन सबको यदि हम सॉल्व करेंगे तो मोलरता विलयन की आती है सोलह दशमलव दो तीन पाँच। तो इस प्रकार से हम आसानी से इस प्रकार के न्यूमेरिकल कर सकते हैं, जिसमें आपको कोई डायरेक्ट वैल्यू नहीं दी हुई है, परंतु हम इस प्रकार के सवाल भी।